Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. NIOS DElEd के संबंध में आपको पता ही है दोस्तों कि मामले का ऑर्डर 7 नवंबर को रिज़र्व कर लिया गया था और अब इसका ऑर्डर 28 नवंबर को सुनाया जाएगा। यानी कि दोस्तों बस अब कल का इंतज़ार है। NIOS DElEd शिक्षक भर्तियों में फॉर्म भर सकता है या नहीं, आवेदन कर सकता है या नहीं, उसको नियुक्ति मिल सकती है या नहीं, इसका फैसला कल हो जाएगा। तो ज़्यादा समय अब है नहीं, बस 24 घंटे से कम का समय है, आप मान सकते हैं, और ये मामला क्लियर हो जाएगा। लेकिन इसी बीच सोशल मीडिया पर, फेसबुक, यूट्यूब, तमाम जगहों पर अलग-अलग प्रकार के आपको वीडियोज़ और स्क्रीनशॉट देखने को मिल रहे हैं। सबके अपने अपने दावे हैं, अपने अपने तर्क हैं और इससे बच्चे परेशान हो रहे हैं। बस मेरा एक रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से, आप परेशान ना हों, क्योंकि यदि ज़्यादा समय होता तो इस पर कुछ आपको बताया जाता कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, फैसला पक्ष में आ सकता है या विपक्ष में जा सकता है। जब बिल्कुल नज़दीक समय आ गया है और एक दिन का भी इंतज़ार अब नहीं है, कल ही ये फैसला सुप्रीम कोर्ट द्वारा सुनाया जाएगा, तो आपको संयम बरतने की ज़रूरत है। एक बात का आपको ध्यान रखना है कि किसी के कुछ कहने से ऑर्डर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। मैं कुछ कह दूं, आप कुछ कह दें, कोई कुछ कह दे, हमारे आपके कहने से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। जो होना है वो फाइनल हो चुका है, ऑर्डर रिजर्व है 7 नवंबर से ही। अब इसको सुनाने का समय आया है, तो आप लोग परेशान ना हो। 10 प्रकार के इधर उधर के वीडियोज़ आप ना देखें, नहीं तो हर आदमी अपने हिसाब से चीज़ों को बताएगा। कोर्ट में जो सुनवाइयाँ हुई हैं उसके आधार पर हर आदमी का अपना एक तर्क होगा कि जज साहब ने ये पूछा, इसका मतलब NIOS अंदर है। फिर कोई कहेगा नहीं, जज साहब ने ऐसे कहा था, इसका मतलब NIOS DElEd बाहर है। ठीक है, तो आप लोग यदि वीडियोस के ऊपर जाएंगे, लोगों के मत के ऊपर जाएंगे, तो आप परेशान हो जाएंगे। 10 लोग कहेंगे अंदर है और 10 लोग कहेंगे बाहर है, आप किसी भी फाइनल निष्कर्ष पर नहीं निकल पाएंगे। ठीक है, तो बस आप आराम करिए, मोबाइल को बंद करिए, या अपना पढ़ाई वगैरह करना है तो पढ़ाई करिए। कल जब फैसला आ जाता है तो देख लीजिएगा क्या फैसला आया है। जो भी फैसला होगा उसे खुले दिल से आपको स्वीकार करना होगा। बहुत ज़्यादा टेंशन परेशान होने की आवश्यकता नहीं होगी। आपके हित में आया तो बहुत बेहतर है, लेकिन यदि हित में नहीं भी आता है, ठीक है, तो आगे अभी भी रास्ते खुले रहेंगे। ऐसा नहीं है कि फिर सभी रास्ते बंद हो जाएंगे। तो संयम के साथ काम लेने की आवश्यकता है। किसी को कोई गलत कदम नहीं उठाना है, कुछ भी हो उसे देखना है और उसके आगे फिर सोचना है। कोई भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता है दोस्तों कि फैसला क्या होगा। काफ़ी सुनवाई हुई थी, आप लोगों को सब कुछ पता है। 18 माह 24 माह इन सर्विस टीचर सब कुछ सुनवाई हो गई है। सबने अपनी अपनी बात को, अपने अपने तर्क को कोर्ट के सामने रख दिया है। अब जो होगा वो कल आपको बताया जाएगा। आप लोग फ़िलहाल परेशान ना हों। मेरे इस वीडियो को बनाने का मतलब यही है कि आप लोग 50 वीडियो ना देखें कि वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है। किसी का वीडियो देखकर ना खुश होने की ज़रूरत है, ना ही किसी की वीडियो को देखकर आपको परेशान होने की आवश्यकता है। मिलते हैं कल सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर के साथ, तब तक आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Thanks for watching.